हेलो दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों अब हम ये समझते हैं कि जस्ट लाइक आपने किसी भी अकाउंट को डिलीट कर दिया, ठीक है, तो हम उसको कैसे रिस्टोर करेंगे, ठीक है। ये एक चैलेंजिंग टास्क हो जाता है कभी-कभी अगर आपको नहीं पता है कि कैसे रिस्टोर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम पहले समझ लेते हैं कि अगर हमसे कोई अकाउंट डिलीट हो जाता है बाय मिस्टेक, तो हम उसको कितने दिनों में रिस्टोर कर सकते हैं और कब रिस्टोर कर सकते हैं और कैसे रिस्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं अगर हमसे कोई अकाउंट डिलीट हो जाता है तो फर्स्ट लाइन में लिखा हुआ अगर हमसे कोई अकाउंट डिलीट हो जाता है तो हम उसे तीस दिन तक, तीस दिन के अंदर ही हम उसे रिस्टोर कर सकते हैं। तीस दिन के बाद क्या होता है, अगर तीस दिन हो गए मतलब वन मंथ होने के बाद ना तो वो अकाउंट को माइक्रोसॉफ्ट रिस्टोर कर सकता है ना ही आप रिस्टोर कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो ये लिखा हुआ है neither you nor Microsoft customer service can restore a permanent delete user. Permanent delete user तब बनेगा जब वो तीस दिन हो जाएँगे। तीस दिन के पहले पहले आप रिस्टोर कर सकते हो तो कर लीजिए, वरना माइक्रोसॉफ्ट कुछ नहीं करेगा, ठीक है। अब हमारे लिए क्वेश्चन ये है कि सेकंड क्वेश्चन ये है कौन-कौन रिस्टोर कर सकता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं चार टाइप के अकाउंट्स होते हैं जिनके थ्रू आप रिस्टोर कर सकते हो। पहला अकाउंट हो गया ग्लोबल एडमिनिस्ट्रेटर, दूसरा अकाउंट हो गया पार्टनर टीयर वन सपोर्ट, तीसरा हो गया partner tier one T two support, ठीक है, और फोर्थ हो गया user administration. User administration generally हम उनको राइट्स देते हैं जो लाइक हेल्प डेस्क हो गई, हेल्प, हेल्प डेस्क हो गई, या, अ, आप मान लीजिए एल वन जो अकाउंट बना रहे हैं, डिलीट कर रहे हैं, उन बंदों को हम ये राइट्स देते हैं। पार्टनर टीयर वन सपोर्ट, मान लीजिए आपकी कंपनी किसी दूसरे, ठीक है, थर्ड पार्टी, अ, कंपनी को हायर करती है फॉर, अ, मैनेज करने के लिए, अकाउंट्स मैनेजमेंट करने के लिए, तो आप उनको ये राइट्स दे सकते हैं। ग्लोबल एडमिनिस्ट्रेटर तो आपको पता ही है, सबसे पावरफुल रोल होता है Azure AD में, तो ये हम कभी भी नहीं देते हैं ग्लोबल एडमिनिस्ट्रेटर किसी भी थर्ड पर्सन को जो कि अकाउंट बनाने और डिलीट करने का काम कर रहा हो, उसको तो नहीं देंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं एजोर कंसोल पे कि ये काम कैसे होता है, ठीक है। एजोर पोर्टल पे हम आ गए। एजोर पोर्टल पे हम आने के बाद ये हमने, आ, सारे के सारे यूजर्स बनाए थे, ठीक है। अब इसमें हम एक user पहले ये डिलीट करते हैं जिसके पास, आ, लाइसेंस है, ठीक है। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए इसके पास लाइसेंस है, ठीक है। अगर मैं ये अकाउंट डिलीट करता हूँ तो इसका मतलब है ये मेरा अकाउंट पूरा का पूरा डिलीट हो जाएगा, इसके साथ में लाइसेंस भी चला जाएगा। कहाँ पे चला जाएगा? डिलीटेड ऑब्जेक्ट में चला जाएगा, ठीक है। अब डिलीटेड ऑब्जेक्ट में चला जाएगा, ठीक है।
और उस डिलीटेड ऑब्जेक्ट को हम बोलते हैं सस्पेंडेड स्टेट, ठीक है। उस जहाँ जिस स्टेट में ये चला जाता है आफ्टर डिलीट के बाद, इसको हम जब यहाँ से कंसोल से डिलीट करेंगे तो इसको हम बोलते हैं सॉफ्ट डिलीट। अगर मैं यहाँ से इसको डिलीट करता हूँ इस अकाउंट को, तो उसको मैं बोलूँगा सॉफ्ट डिलीट, ठीक है। अगर मैं इसको बोल डिलीट करता हूँ उसको बोलता हूँ मैं सॉफ्ट डिलीट। बट अगर ये user, ठीक है, अब मैं user के यूजर्स के कंसोल पे आ गया, अगर ये यूजर्स, ठीक है, डिलीटेड ऑब्जेक्ट, ठीक है, अगर ये यूजर्स हमारा यहाँ पे हम आ गए डिलीटेड ऑब्जेक्ट, यहाँ पे अगर इसमें, इसमें चला गया तो वो कौन सी स्टेट होती है, यहाँ पे अगर आ गया तीस दिन के लिए तो ये हमारी हो गई सस्पेंडेड स्टेट, ठीक है। और जब वो इस, इस यहाँ पे रहता है तो उसको हम सॉफ्ट डिलीट बोलते हैं, जब वो यहाँ से डिलीट, डिलीट हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं हार्ड डिलीट, ठीक है। अगर वो यहाँ पे नहीं दिख रहा है तो उसको हम बोलते हैं हार्ड डिलीट, ठीक है। अब जस्ट सपोज मान लीजिए कि, अ, user वन है, ठीक है, मैं दो अकाउंट डिलीट करने जा रहा हूँ, एक user ट्रिपल वन जिसके पास लाइसेंस है, हमने देखा कि इसके पास लाइसेंस है, ठीक है, ये देखिए इसके पास लाइसेंस है, एक मैं इसको डिलीट करने जा रहा हूँ और दूसरा विदाउट लाइसेंस user को डिलीट करूँगा, ठीक है। इसको डिलीट करने के लिए आप क्या करेंगे, डिलीट पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और दूसरा क्या होता है, जो भी इसके पास प्रॉपर्टीज है, ठीक है, वो भी एक बार समझ लेते हैं। इसके पास तीन ग्रुप है, ठीक है। मैं इसका स्क्रीनशॉट भी ले लेता हूँ ताकि हम रिस्टोर भी करेंगे तो हमें पता भी रहे हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। इसका मैं स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और ये हो गया हमारा user वन, ये यहाँ पे लिख के आ गया user वन, ठीक है। ये हम ऐसे लिख लेते हैं इसको, ठीक है। अब हम इसको डिलीट करने जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम क्लिक करते हैं डिलीट, ठीक है। user वन को हम डिलीट कर देते हैं, ये हो गया हमारा user वन डिलीट, और इसको हम रिफ्रेश कर देते हैं, ठीक है। रिफ्रेश कर दिया और ये आ गया हमारा यहाँ पर। इसके पास क्या था दोस्तों, लाइसेंस भी था, ठीक है, और, अ, तीन, तीन ग्रुप्स का मेंबर भी था ये, ठीक है। अब ये तीस दिन तक यहाँ पे पड़ा रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए, user are permanently deleted automatically after thirty days they are deleted, ठीक है। अगर सॉफ्ट डिलीट करने के बाद अगर user यहाँ पर तीस दिन तक रहेगा, तीस दिन के बाद उसके ऊपर हार्ड डिलीट चलेगा। हार्ड डिलीट में क्या, उसको फिर ना माइक्रोसॉफ्ट रिस्टोर कर सकता है ना ही आप रिस्टोर कर सकते हो, ठीक है। अब मैं इसको रिस्टोर करने जा रहा हूं, ठीक है। इसके साथ लाइसेंस भी बाइंड था, ठीक है। तो हम देखते हैं इसको लाइसेंस मिलता है या नहीं मिलता है, ठीक है। रिस्टोर पे क्लिक करते हैं, और ये क्लिक कर दिया हमने रिस्टोर पे, ठीक है। अब हम फिर से आ जाते हैं यूजर्स वाले कंसोल पे और इसको रिफ्रेश करते हैं, ठीक है, और ये user आ गया यहाँ पे। अब सबसे पहले हम ग्रुप चेक करते हैं, ठीक है। अभी प्रॉपर आया नहीं है, थोड़ा सा टाइम लगता है, तो हम इसको फिर से रिफ्रेश कर देते हैं और चले जाते हैं ग्रुप्स पे। ये देखिए, आप इसको ग्रुप्स को कंपेयर कर लीजिए तो ये आ गए सारे के सारे ग्रुप्स एज इट इज आ गए। और लाइसेंस देख लेते हैं हम इसके पास, रिफ्रेश करिए, लाइसेंस भी आ गया, ठीक है। तो अब हम अपनी डेफिनेशंस पे फिर से आ जाते हैं, ठीक है। डेफिनेशंस में अब हम क्या बोल सकते हैं, इसमें हम ये बोल सकते हैं अगर हम user को डिलीट करते हैं उसके पास जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो एज इट इज वापस आ जाती हैं रिस्टोर करने पे, ठीक है। ये देखिए, ये वाली जो सेकंड लाइन है, during that thirty days window the user auto user account can be restore along with all its properties, ठीक है। समझ में आ गया आपको? तो ये, ये कंडीशन हो गई यहाँ पर। अब प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, मान लीजिए आपके पास ये इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मान लीजिए आपके पास एक रिक्वेस्ट आती है, बोला जाता है कि इस कंपनी के पास, मान लीजिए एक्स वाई जेड कंपनी है, ठीक है, एक्स वाई जेड कंपनी है, उसके पास हंड्रेड लाइसेंस है, ठीक है, पी टू के हंड्रेड लाइसेंस है, इस कंपनी के पास हंड्रेड लाइसेंस है, यह है एक्स वाई जेड, और इसके पास लाइसेंस है पी टू लाइसेंस है हंड्रेड, ठीक है, पी टू लाइसेंस है हंड्रेड, ठीक है। अब सिचुएशन क्या आएगी कि आपके पास एक रिक्वेस्ट आती है कि आपके पास रिक्वेस्ट आती है कि, आ, कि आप जो है फिफ्टी यूजर्स को डिलीट कर दीजिए। मतलब आपके पास जो हंड्रेड यूजर्स हैं, फिफ्टी यूजर्स आप उनको डिलीट कर दीजिए, मतलब सभी के पास लाइसेंस है, आप फिफ्टी यूजर्स को डिलीट करने जा रहे हैं। यूजर्स डिलीशन इक्वल टू फिफ्टी, ठीक है, ये पी टू लाइसेंस भी है इनके पास, ठीक है। अब आपके पास क्या हुआ, अब आपके पास होगा कि फिफ्टी यूजर्स तो आपके यहाँ पे आ गए, ठीक है, फिफ्टी यूजर्स इस कंसोल में दिखेंगे और फिफ्टी यूजर्स इस कंसोल में दिखेंगे, ठीक है, डिलीटेड यूजर्स में, तो प्रॉब्लम क्या होगी, आपके जो 50 यूजर्स के लाइसेंस हैं वो तो वन मंथ के लिए ब्लॉक हो गए, 30 डेज के लिए, ठीक है। अगर आप नया यूजर्स बनाने जा रहे हैं, ठीक है, मान लीजिए 5 यूजर्स की नई रिक्वेस्ट आई कि 5 यूजर नए बना दो, क्योंकि कंपनी को तो लगेगा आपने 50 डिलीट कर दिए हैं, ठीक है, और 5 यूजर नए बनाने हैं, ठीक है, तो उस वाली कंडीशंस में आपको क्या करना पड़ेगा, मान लीजिए उस वाली कंडीशंस में आपको यहाँ पर डिलीट परमानेंटली, ठीक है, तो आप खुद भी एक्शन ले सकते हैं 30 डेज का वेट ना करके। मान लीजिए ये यूजर्स है मेरे पास, ठीक है, इसको मैं डिलीट करने जा रहा हूँ। अभी मैं पहले लाइसेंस का काउंट देख लेता हूँ मेरे पास कितने लाइसेंस हैं। लाइसेंस पे क्लिक करेंगे आप, ठीक है। अभी जो है मैंने असाइन किए हैं, यहाँ पर मैं इसको इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर 100 लाइसेंस है मेरे पास और 5 असाइन है, ठीक है। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, एक user को मैं डिलीट करने जा रहा हूँ जिसके और उसको मैं करने जा रहा हूँ परमानेंटली डिलीट, ठीक है। user 1 पहले हम करते हैं उसको सॉफ्ट डिलीट, ठीक है, और थोड़ा सा वेट करेंगे, देखते हैं कि यहाँ पर मैंने डिलीट कर दिया, ठीक है। अब मैं लाइसेंस पे जाता हूँ, लाइसेंस पे आप जाके प्रोडक्ट पे क्लिक करिए, देखिए यहाँ पे अभी भी आपके पास 5 ही हैं, ठीक है, क्योंकि उस, उस user के पास लाइसेंस वहां पे असाइन है। अब मैं उस user को परमानेंटली मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको डिलीट परमानेंट, ठीक है, ये ये user डिलीट हो गया परमानेंट। जब तक ये प्रोसेस चल रहा है, ये थोड़ा सा टाइम लेता है, या, ये हो गया डिलीट, user परमानेंट डिलीटेड, ठीक है। रिफ्रेश में थोड़ा सा टाइम लग जाता है, जो लाइसेंस भी उसको मिलेगा थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा हमें, कभी-कभी तुरंत भी हो जाता है और कभी-कभी टाइम भी लग जाता है, ठीक है। अब हम आते हैं फिर से प्रोडक्ट पे, यहाँ पर हमारे पास कितने लाइसेंस हैं, 5 ही आ रहे हैं, थोड़ा सा वेट करेंगे तो ये 6 हो जाएंगे। जी देखिए यहाँ पर हमारे 4 हो गए, सॉरी असाइन असाइन लाइसेंस 4 हो गए, मतलब एक जो है लाइसेंस हमारे पास यहाँ पे एक्स्ट्रा हो गया अवेलेबल में, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, नॉन लाइसेंस वाले user को आप कभी भी डिलीट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, बट देख लेते हैं एक बार उनको, उसको भी डिलीट करके। मान लीजिए ये 4 टाइम्स 1 है, इसको ग्रुप्स कौन से असाइन है, कोई नहीं है, इसको हम डिलीट करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो अब आपको होपफुली ये सब समझ में आ गया होगा कि, अ, <clears throat> हम कैसे डिलीट कर सकते हैं, कैसे रिस्टोर कर सकते हैं, ठीक है। और मीनवाइल मैं आपको ये भी बता देता हूँ, अगर आपको किसी भी user का पासवर्ड रीसेट करना है तो यहाँ पर आप रीसेट पे क्लिक करेंगे, यूजर्स के, यूजर्स वन, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये रीसेट पासवर्ड का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर आपको एक टेम्परेरी पासवर्ड मिलेगा, ठीक है, जो आप पोर्टल पे लॉगिन करेंगे इस टेम्परेरी पासवर्ड से, फिर उसके बाद आपको वो पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा उसी टाइम पे, ठीक है। तो नया पासवर्ड के लिए आपको पॉपअप करेगा। तो होपफुली आशा करता हूँ ये वीडियो आपको, अ, समझ में आ गया होगा। अगर कोई भी क्वेश्चंस हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। Thank you.